नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineeth Sagar. Daily news analysis 29 मार्च 2023। आज के इंपॉर्टेंट न्यूज़ कौन-कौन सा है चेक करते हैं। देखिए, अभी मैं डेली न्यूज़ एनालिसिस कर रहा हूं, हर्षित सर एडिटोरियल्स आपके लिए अपलोड करेंगे शॉर्टली, ठीक है। तो पांच आर्टिकल्स हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। वन इज ईपीएफओ इंटरेस्ट रेट बढ़ाने वाला है टू 8.15%, इसके बारे में देखेंगे। फिर एसेंशियल मेडिसिन का प्राइस इंक्रीज होने वाला है अप्रैल 1 से। एसेंशियल मेडिसिन क्या है, नेशनल एसेंशियल मेडिसिन लिस्ट क्या होता है, ये सब हम डिस्कस करेंगे। फिर एनसीपीसीआर ने सारे स्कूल्स को लेटर लिखा है दोस्तों, टाइप 1 डायबिटीज से जो बच्चे सफ़र करते हैं उनका प्रॉपर केयर करने के लिए, उन्हें प्रॉपर फैसिलिटीज प्रोवाइड करने के लिए, वो हम देखेंगे। फिर शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन कंट्रीज का नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स का जो मीटिंग है वो इंडिया में होने वाला है। हमारा एनएसए अजित कुमार डोभाल साहब उसे होस्ट करेंगे, वो देखेंगे। फिर स्कॉटलैंड में फर्स्ट मिनिस्टर कंफर्म हुआ है हमसा यूसुफ। फर्स्ट मिनिस्टर माने हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है उस पोस्ट का काउंटर पार्ट पोस्ट आप बोल सकते हैं। तो हमसा यूसुफ पहला मुस्लिम लीडर होगा वेस्टर्न यूरोप का एक गवर्नमेंट को हेड करने वाला, ठीक है। तो ये न्यूज़ भी हम डिस्कस करेंगे डिटेल में। तो आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन, चैनल को अब तक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप सुपर थैंक्स का ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लग रहा है, आपके दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। यूट्यूब में इस वीडियो के एंगेजमेंट को बढ़ा दीजिएगा। शुरुआत करते हैं सबसे पहला news. EPFO set to marginally hike interest on deposits to 8.15%। GS paper 2, government policies and interventions, interest rates, public accounts, ये सब में न्यूज आपको काम आएगा। सबसे पहले ईपीएफओ क्या है दोस्तों? एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन। ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है formed under the Employees Provident Fund and Miscellaneous Provisions Act of 1952। इस एक्ट के अंडर ये बॉडी फॉर्म हुआ था, पार्लियामेंट से पास हुआ एक एक्ट के अंडर जब एक बॉडी फॉर्म होता है इसे कहते हैं स्टैट्यूटरी बॉडी, ठीक है। तो ईपीएफओ जो है एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, 1952 का एक एक्ट से ये बना था। इस एक्ट के अंडर अलग-अलग स्कीम्स फ्रेम किया हुआ है दोस्तों, ठीक है। और इसे एडमिनिस्टर करते हैं एक tripartite board known as the Central Board of Trustees. अब ये सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज में कौन-कौन मेंबर्स है? एक तो देखिए गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव्स है, central government and state government के। फिर जो एम्प्लॉइज है ना, जो काम करने वाले, उनके भी रिप्रेजेंटेटिव्स है, और जो एम्प्लॉयर्स है, जो काम देने वाले, उनके भी रिप्रेजेंटेटिव्स है। तो ये तीन टाइप ऑफ मेंबर्स है बेसिकली ये सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज में अंडर द ईपीएफओ, ठीक है। Now one important point, it is administrated by the Ministry of Labour and Employment, Government of India. ये ध्यान दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि देखिए अगर आपको ये पता नहीं है तो अगर एग्जामिनेशन से आपसे पूछेंगे ईपीएफओ किस मिनिस्ट्री के अंडर आता है, तो ईपीएफओ मतलब देखिए तो फिनेंस से रिलेटेड है, तो कोई सोचेंगे कि ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर होगा, पर ऐसा नहीं है दोस्तों। It is administrated by the Ministry of Labour and Employment, Government of India. ये दुनिया का one of the largest organisations है in term of clientele and the volume of financial transactions undertaken by it. देखिए हमारा देश बहुत बड़ा देश है, है कि नहीं, पॉपुलेशन इतना है, तो ऑब्वियस सी बात है दोस्तों, ये जो ईपीएफओ के अंडर जो मेंबर्स होंगे वो बहुत ज्यादा होगा, है कि नहीं। तो नंबर ऑफ मेंबर्स के हिसाब से अगर आप देखोगे ये one of the largest organisation है दुनिया का। And volume of financial transaction, कितना फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन हो रहा है उसके हिसाब से भी one of the largest organisation है ईपीएफओ जो है। And the central board through the EPFO operates three schemes. अब ये तीन स्कीम्स कौन कौन सा है बेसिकली ईपीएफओ जो चला रहा है। One is employees provident fund scheme 1952। Basically देखिए आपको पता होगा जब आप एक कंपनी में काम करते हो, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में आप काम करते हो, आप एक एम्प्लॉय हो, आपका बेसिक सैलरी का कुछ परसेंटेज पीएफ में जाता है, प्रोविडेंट फंड में जाता है, वो आपको रिटायरमेंट के टाइम पे इंटरेस्ट के साथ मिल जाएगा। आप बीच-बीच में पीएफ में से लोन भी ले सकते हैं, सब आपने सुना होगा, बस मैं आपको बता रहा हूं। और एक है दोस्तों एम्प्लॉइज पेंशन स्कीम ऑफ 1995, ये भी ईपीएफओ के अंडर ही आता है। फिर employees deposit linked insurance scheme. तो बेसिकली ये तीन स्कीम्स चलाता है दोस्तों ईपीएफओ का जो सेंट्रल बोर्ड है। अब न्यूज क्या आया है, EPFO set to marginally hike interest on deposits to 8.15%। देखिए मैंने आपको बोला आपकी सैलरी में से, भले आप सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन का एक एम्प्लॉय हो, आपका बेसिक सैलरी का कुछ परसेंटेज पीएफ में जाता है, है कि नहीं। अब वो पीएफ में जो पैसे जाता है उसके ऊपर आपको इंटरेस्ट मिलता है, ठीक है। तो वो इंटरेस्ट रेट अभी इंक्रीज किया है एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन का सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज जो है। अब ये सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज में कौन-कौन मेंबर्स है ये मैंने आपको पहले ही बता दिया। तो प्रेजेंटली इंटरेस्ट रेट कितना होगा, 8.15%, केवल 0.05% का इंक्रीज हुआ है। तो इस डिसीजन के बाद यूनियन लेबर मिनिस्ट्री जिसके अंडर ईपीएफओ काम करता है, उन्होंने बोला है the decision involves the distribution of more than 90,000 crore in the members accounts. देखिए आपको मैंने पहले ही बताया ईपीएफओ के अंडर जो वॉल्यूम ऑफ फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है वो बहुत ज्यादा है, नंबर ऑफ मेंबर्स भी बहुत ज्यादा है, इसलिए 0.05% का इंक्रीज मतलब बहुत ज्यादा अमाउंट होगा। तो यूनियन लेबर मिनिस्ट्री ने बोला है ये जो 0.05% इंक्रीज की वजह से 90,000 करोड़ रुपीस डिस्ट्रीब्यूट होगा, ठीक है। Now the total principal amount with the EPFO is 11 lakh crore. तो देखिए अभी के हिसाब से ईपीएफओ के पास टोटल प्रिंसिपल अमाउंट मतलब एम्प्लॉय से जो पीएफ के पैसे काटा है वो जाके ईपीएफओ में डिपॉजिट होता है ना, तो इनके पास अभी 11 लाख करोड़ रुपीस है दोस्तों। लास्ट फाइनेंशियल ईयर में the total amount of interest was 77,424.84 crore for a principal amount of 9.56 lakh crore. तो बेसिकली लास्ट फाइनेंशियल ईयर में 2022-23 फाइनेंशियल ईयर में total principal amount with EPFO 9.56 lakh crore था, ठीक है। उसमें वो इंटरेस्ट डिस्ट्रीब्यूट किए थे 77,424.84 करोड़ का। लास्ट फाइनेंशियल ईयर से अगर आप कंपेयर करोगे टोटल प्रिंसिपल अमाउंट में 16% का इंक्रीज देखने को मिला है, ठीक है। 9.56 लाख करोड़ से 11 लाख करोड़ पहुंच गया ना, वही बता रहा है, ठीक है। सॉरी मैंने एक चीज गलत बोला आपको, लास्ट फाइनेंशियल ईयर मतलब 2021-22 है, मैंने गलती से 2022-23 कह दिया क्योंकि अभी तो मार्च खत्म नहीं हुआ ना, अप्रैल 1 से अगला फाइनेंशियल ईयर that is 2023-24 शुरू होगा, ध्यान दीजिएगा, ठीक है।
Another issue that came up in the meeting was related to EPFO's investment in exchange traded funds. अब ध्यान से सुनिएगा, मैंने आपको बोला 11 लाख करोड़ है ईपीएफओ के पास, ठीक है। अब ये पैसे जो है ऐसे पड़े नहीं रहते हैं, वो क्या करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं वो पैसे को, ठीक है। कुछ पैसे इक्विटी में वो लोग इन्वेस्ट करते हैं ताकि उसे कुछ रिटर्न मिले, ठीक है। So the EPFA is EPFO is allowed to invest 15% of its deposits in ETFs. ध्यान से सुनिएगा, ये आप नोट भी कीजिएगा, ये आपसे स्टेटमेंट टाइप ऑफ क्वेश्चंस में पूछ भी सकता है। तो हमारा जो ईपीएफओ है उनके पास जो प्रिंसिपल अमाउंट है उसका 15% वो एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स में इन्वेस्ट कर सकता है, ठीक है। तो अभी के हिसाब से ईपीएफओ केवल 10% of its deposits exchange traded funds में डिपॉजिट किया है, तो 15% क्यों नहीं किया, इस तरह का सवाल उठा था इस मीटिंग में। अब आप पूछोगे एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स मतलब क्या है? आसान भाषा में एक टाइप ऑफ इन्वेस्टमेंट है दोस्तों, जहां पे मल्टीपल एरियाज में इन्वेस्टमेंट होता है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपके पास कुछ पैसे हैं, आप उन पैसों को इन्वेस्ट करना चाहता है। इन्वेस्ट हम क्यों करते हैं? ताकि बाद में आपको कुछ रिटर्न्स मिल जाए, आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो डबल हो जाए या फिर थोड़ा सा इंक्रीज हो जाए, है कि नहीं। तो आप मल्टीपल एरियाज में इन्वेस्ट कर सकते हैं। आप चाहे तो गोल्ड खरीद सकते हैं जिसका रेट फ्यूचर में ज्यादा होगा तो आपको रिटर्न मिल जाएगा। आप बैंक में जाकर डिपॉजिट कर सकते हैं, आप कुछ एसेट्स खरीद सकते हैं या फिर आप कुछ शेयर्स खरीद सकते हैं, है कि नहीं। ये सब इन्वेस्टमेंट है। एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स में क्या होता है ना, ये जो पैसे है मल्टीपल एरियाज में इन्वेस्ट, इन्वेस्ट होगा, ऐसा नहीं कि एक ही जगह पे इन्वेस्ट होगा, ठीक है, अलग-अलग एरियाज में इन्वेस्ट होगा। इसी तरह करते हैं ईपीएफओ भी। अब एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स में मल्टीपल एरियाज में इन्वेस्टमेंट होने की वजह से रिस्क भी कम है। भले एक एरिया में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ गया, फिर भी दूसरे एरिया से आप उसे कॉम्पनसेट कर सकते हो। एक टाइप ऑफ म्यूचुअल फंड्स ही आप बोल सकते हैं, पर थोड़ा सा डिफरेंस है exchange traded funds and mutual funds में। म्यूचुअल फंड्स में भी यही होता है ना, आपसे पैसे लिए जाएगा और अलग-अलग शेयर्स में इन्वेस्ट किया जाएगा, है कि नहीं। तो यही सब इंपॉर्टेंट है इस पर्टिकुलर न्यूज में से। अब आपसे मेरा एक सवाल है दोस्तों, आपको मुझे बताना है आर्टिकल 266 क्लोज 2 क्या है और ये ईपीएफओ से कैसे रिलेटेड है। अगला न्यूज है prices of essential medicine set to see a hike from April 1। GS paper 2 government policies and interventions में न्यूज आपको काम आएगा। सबसे पहले एसेंशियल मेडिसिन मतलब क्या होता है या फिर एसेंशियल ड्रग्स मतलब क्या होता है। देखिए, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से essential medicine are those that satisfy the priority health care needs of the population. तो बेसिकली एक पॉपुलेशन का हेल्थ केयर नीड्स जो भी है उसे सेटिस्फाई करने के लिए जो भी ड्रग्स चाहिए होता है, मेडिसिन चाहिए होता है, उसे आप एसेंशियल मेडिसिन बोल सकते हैं, ठीक है। तो हमारे देश में ये एसेंशियल मेडिसिन का एक लिस्ट मेंटेन होता है दोस्तों, जिसे बोलते हैं national list of essential medicine या फिर एनएलईएम। ये लिस्ट रिलीज करता है ministry of health and family welfare.
तो इस लिस्ट में जितने मेडिसिन है ना, जो एसेंशियल मेडिसिन है, इसका प्राइस सीलिंग फिक्स किया है by the National Pharmaceutical Pricing Authority. नाम से ही आपको पता चल गया होगा, ये एक ऐसा अथॉरिटी है दोस्तों जो हमारे देश में फार्मास्यूटिकल ड्रग्स का प्राइस क्या होना चाहिए ये डिसाइड करते हैं। तो नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी जो है, national list of essential medicine के अंदर जितने भी एसेंशियल मेडिसिन है उसका प्राइस सीलिंग फिक्स किया हुआ है, मतलब एक पर्टिकुलर प्राइस से ज्यादा कोई भी इस मेडिसिन को बेच नहीं सकता, ठीक है। In India, it was framed on the lines of essential medicines list released by the WHO. तो बेसिकली इंडिया ने ये जो एसेंशियल मेडिसिन लिस्ट फ्रेम किया है ना, ये WHO के हिसाब से किया है, ये बताया जा रहा है, ठीक है। Ministry of Health and Family Welfare ये लिस्ट को पहली बार प्रिपेयर किया और रिलीज किया था 1996 में। तब इस लिस्ट में 279 मेडिसिन थे। फिर इसे रिवाइज किया था 2003 में, 2011 में, 2015 में एंड 2022 में। अभी के हिसाब से 384 एसेंशियल ड्रग्स है दोस्तों इस national list of essential medicine में, ध्यान दीजिएगा। तो इन एसेंशियल मेडिसिन का जो प्राइस है दोस्तों उसमें 11% हाइक होने वाला है, ये न्यूज आया है। तो गवर्नमेंट ने ऐसा एक डिसीजन क्यों लिया है, क्यों प्राइस बढ़ा रहा है? क्योंकि होलसेल प्राइस इंडेक्स में शार्प राइज देखने को मिला है। अब देखिए दोस्तों, जो मेडिसिन मैन्युफैक्चरर्स है या फिर जो ड्रग मैन्युफैक्चरर्स है उन्हें भी तो थोड़ा बहुत प्रॉफिट होना चाहिए ना, वो लॉस तो नहीं सहेगा। तो होलसेल प्राइस इंडेक्स ज्यादा हुआ है, तो उसके हिसाब से गवर्नमेंट ने ये डिसाइड किया एसेंशियल मेडिसिन का भी प्राइस थोड़ा सा ज्यादा कर ले। वैसे होलसेल प्राइस इंडेक्स मतलब क्या होता है, वेरी बेसिक थिंग, आपको पता ही होगा, फिर भी एक बार आपका रिवीजन करा देता हूं। It represents the price of goods at a wholesale stage. सबसे पहले होलसेल प्राइस मतलब क्या होता है, आसान भाषा में मान लीजिए आप एक दुकान में जाके कोई भी एक प्रोडक्ट खरीद रहे हो, आपको जिस प्राइस में वो प्रोडक्ट मिल रहा है वो है कंज्यूमर प्राइस, पर क्या वो दुकानदार को वो प्रोडक्ट उस प्राइस में मिला होगा? नहीं, उन्हें तो कम प्राइस में मिला होगा। उसे बोलते हैं होलसेल प्राइस, क्योंकि उन्होंने उस प्रोडक्ट को बल्क में खरीदा है, क्वांटिटी ऑफ आइटम्स ज्यादा है। तो बेसिकली होलसेल प्राइस मतलब गुड्स का वो प्राइस है दोस्तों which are sold in bulk and traded between organizations instead of consumers. तो होलसेल प्राइस में हमेशा गुड्स ऑर्गेनाइजेशंस के बीच में ट्रेड होता है, कभी भी कंज्यूमर को होलसेल प्राइस में वो आइटम नहीं मिलेगा, क्योंकि कंज्यूमर 1, 2, 3 या 4 प्रोडक्ट खरीदेंगे, ऐसा नहीं कि उन्हें 100 या 500 प्रोडक्ट चाहिए, है कि नहीं। तो जब इतना बल्क में एक ऑर्गेनाइजेशन जब खरीदते हैं उन्हें होलसेल प्राइस में मिल जाता है, है कि नहीं। नाउ इस होलसेल प्राइसेस को मेजर करने वाला एक इंडेक्स है दोस्तों, wholesale price index. Basically wholesale prices में कितना इंक्रीज हुआ है, कितना डिक्रीज हुआ है, ये सब मॉनिटर करने वाला एक इंडेक्स है होलसेल प्राइस इंडेक्स जो है, and it is used as a measure of inflation in some economies. दुनिया में कुछ इकोनॉमीज में इन्फ्लेशन को मेजर करने के लिए होलसेल प्राइस इंडेक्स देखा जाता है। बेसिकली होलसेल प्राइसेस में कितना इंक्रीज हुआ है, डिक्रीज हुआ है, उसके हिसाब से वो देश की इकोनॉमी का इन्फ्लेशन को कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, इंडियन कॉन्टेक्स्ट में अगर बात करें दोस्तों, हम भी होलसेल प्राइस इन्फ्लेशन को यूज करता था इन्फ्लेशन को मेजर करने के लिए 2014 तक, बट अप्रैल 2014 से हम कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के बेसिस पर इन्फ्लेशन को काउंट करते हैं। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स मतलब क्या होगा? बेसिकली कंज्यूमर को गुड्स या प्रोडक्ट्स जिस प्राइस में मिल रहा है उसमें कितना इंक्रीज हुआ है, उसमें उसमें कितना डिक्रीज हुआ है, ये सब मेजर करने वाला एक इंडेक्स है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। आजकल उस बेसिस पर हमारे देश का इन्फ्लेशन काउंट होता है। ठीक है, अब आपसे एक सवाल है दोस्तों, इन्फ्लेशन का एक टॉलरेंस लेवल होता है, मतलब इस परसेंटेज से इस परसेंटेज के बीच में इन्फ्लेशन को हमेशा मेंटेन करना होता है एक हेल्दी इकोनॉमी के लिए। वो टॉलरेंस लेवल क्या है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। तो अब न्यूज क्या है दोस्तों, National Pharmaceutical Pricing Authority said the annual change in WPI was 12.12% for the calendar year 2022. तो कैलेंडर ईयर 2022 के लिए होलसेल प्राइस इंडेक्स जो है इसमें 12.12% का चेंज देखने को मिला, इसलिए इन्होंने एसेंशियल ड्रग्स का प्राइसेस को इंक्रीज करने के लिए अनुमति दिया है। तो कुल मिलाकर दोस्तों बस इतना ही समझ लीजिए, अप्रैल 1 से हमें ज्यादा पैसे देना होगा अगर एसेंशियल ड्रग्स खरीदना है। ये एसेंशियल ड्रग्स में पेन किलर्स आएगा, एंटी इन्फेक्शन ड्रग्स आएगा, कार्डियक हार्ट से रिलेटेड ड्रग्स आएगा, एंटीबायोटिक्स आएगा। ठीक, अब मैं आपको Ministry of Health and Family Welfare का ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलता हूं। देखिए, मैंने आपको हमेशा बोला है, जब भी आप कोई गवर्नमेंट स्कीम्स के बारे में पढ़ते हो, कोई भी डिपार्टमेंट के बारे में, एजेंसीज के बारे में पढ़ते हो, उनका ऑफिशियल वेबसाइट जो है उसमें जाके आपको डाटा कलेक्ट करना है, क्योंकि जो क्वेश्चन मेकर्स है एग्जामिनेशन के लिए जो क्वेश्चंस बनाते हैं वो कभी भी कोई स्टडी मटेरियल्स को रेफर नहीं करेंगे, वो हमेशा जेन्युइन डाटा देखते हैं। वो जेन्युइन डाटा कहाँ पे मिलेगा आपको? ऑफिशियल वेबसाइट में, जैसे कि इनका जो अबाउट अस वाला टैब है, इसमें देखिए कितनी इंफॉर्मेशन है मिनिस्ट्री के बारे में, कौन-कौन है, ठीक है, वर्क एलोकेशन कैसा है, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस क्या है, इनका ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर क्या है, ये सब आपको मिल जाएगा। मैं आपको इस वेबसाइट पर इसलिए लेके आया हूँ, इसमें आपको national list of essential medicine दिख रहा है दोस्तों, जो 2022 में अपडेट हुआ है। ठीक है, ये आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो मैंने आपको कितना मेडिसिन इस लिस्ट में बोला था, 384। तो देखिए इसमें पूरा लिस्ट है दोस्तों, 1 से लेके आपको नीचे 384 वो कौन-कौन से एसेंशियल ड्रग्स है ये आपको पता चल जाएगा। ठीक है, जिसका प्राइस जो है national pharmaceutical pricing authority decide करते हैं या फिर एक प्राइस सीलिंग देखते हैं, ये मैंने आपको बता दिया। ठीक है, अगला है NCPCR writes to states to introduce concessions for children with type 1 diabetes in schools. GS paper 2 health education में न्यूज आपको काम आएगा। सबसे पहले NCPCR क्या है? National Commission for Protection of Child Rights. इसके बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स देख लेते हैं दोस्तों। ये भी एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। स्टैट्यूटरी बॉडी क्या होता है मैंने आपको पहले ही बताया। पार्लियामेंट से पास हुआ एक एक्ट से या फिर स्टैट्यूट से बना हुआ जो बॉडी है उसे स्टैट्यूटरी बॉडी बोलते हैं, ठीक है। तो National Commission for Protection of Child Rights किस स्टैट्यूट से बना था? Commission for Protection of Child Rights, that is CPCR Act of 2005। तो ये Ministry of Women and Child Development के अंडर आता है। इनके हिसाब से चाइल्ड कौन है दोस्तों? Very important statement, child is defined as a person in 0 to 18 years age group, ठीक है। तो 18 साल है, 18 साल तक जो बच्चे हैं वो चाइल्ड में आएगा। It aims to ensure that all laws, policies, programs and administrative mechanisms are in harmony with child rights perspective as enshrined in the Constitution of India and also the UN Conventions on the Rights of the Child. तो basically National Commission for Protection of Child Rights का काम यह है दोस्तों, जितने लॉज है, पॉलिसीज है, प्रोग्राम्स है, हमारे एडमिनिस्ट्रेटिव मैकेनिज्म्स है, ये चाइल्ड राइट्स को रेस्पेक्ट करते हैं या नहीं, ये वो चेक करते हैं। अगर नहीं करते हैं तो करने के लिए रिकमेंडेशंस देते हैं। ऐसा नहीं कोई भी लॉ हो गया, पॉलिसी हो गया, प्रोग्राम हो गया, ये चाइल्ड राइट्स के खिलाफ है, इसे बच्चों को दिक्कत हो रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए ना। तो जैसे हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में लिखा है, जैसे United Nations Convention on the Rights of the Child में लिखा है, उसके हिसाब से सारे laws, policies, programs and administrative mechanisms होना चाहिए। ये इंश्योर करना National Commission for Protection of Child Rights का काम है। तो इस कमीशन में एक चेयरपर्सन है एंड 6 मेंबर्स है, और इसमें एटलीस्ट 2 should be women. Very important point. इस तरह के स्टेटमेंट सबसे पूछा जाएगा। तो कमीशन में एक चेयरपर्सन है, 6 मेंबर्स है, और ये 6 मेंबर्स में 2 वीमेन होना चाहिए। And all of them are appointed by the central government for 3 years. तो 3 साल का अपॉइंटमेंट है। मैक्सिमम एज टू सर्व क्या है दोस्तों? 65 ईयर्स है for chairman and 60 years for members. तो जैसे कि हमारा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का या फिर सुप्रीम कोर्ट जजेस का जो एज लिमिट है 65 ईयर्स, वही इधर चेयरपर्सन को दिया है, बट मेंबर्स के लिए 60 ईयर्स। तो अब न्यूज क्या आया है, एनसीपीसीआर ने चेयरमैन और secretary of education boards of all states and union territories को लिखा है, stating it is the duty of schools to ensure that children with type 1 diabetes are provided with proper care and required facilities. तो देखिए, जितने बच्चे टाइप 1 डायबिटीज से सफर करते हैं उन्हें proper care and required facilities provide करना हर एक स्कूल की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ठीक। अब आप पूछोगे टाइप 1 डायबिटीज मतलब क्या होता है? आसान भाषा में दोस्तों, type 1 diabetes is where your blood glucose और blood sugar level is too high because your body can't make a hormone called insulin. ये आपने पढ़ा होगा, है कि नहीं? बेसिकली हमारे शरीर के अंदर एक पैंक्रियास ग्लैंड है जो इंसुलिन सेक्रेट करते हैं। इंसुलिन का काम यह है ब्लड शुगर लेवल्स को कंट्रोल करना, है कि नहीं? ये आपने पढ़ा होगा। पर अगर आप थोड़ा सा डीप जाओगे, होता क्या है मैं आपको बताता हूं। देखिए दोस्तों, नॉर्मली जब हम खाना खाते हैं या फिर कोई ड्रिंक पीते हैं तो क्या होता है, उसके अंदर जो कार्बोहाइड्रेट है वो ग्लूकोज में बदल जाता है। ये काम हमारा शरीर करता है, बेसिकली कार्बोहाइड्रेट्स को ग्लूकोज में ब्रेक डाउन करने का काम जो है, जिससे हमें एनर्जी मिलता है। पर एक्चुअली होता क्या है ना, जब ये ग्लूकोज हमारा ब्लड स्ट्रीम में एंटर करता है ना, ये हमारे हर एक सेल के अंदर घुसना चाहिए, तब जाके हमें एनर्जी मिलेगा, हमारे सेल्स को एनर्जी मिलेगा, है कि बेसिक ब्लॉक सेल्स है ना, तो सेल्स के अंदर हमें एनर्जी चाहिए, तो वो एनर्जी ग्लूकोज से मिलता है, है कि नहीं। पर ये जो ब्लड स्ट्रीम में ग्लूकोज है उसे अगर हमारा सेल्स के अंदर एंटर करना है, इसके लिए इंसुलिन की जरूरत है। इंसुलिन एक्चुअली एक एक्सेस है, या फिर आप बोल सकते हैं दरवाजे पर इंसुलिन खड़ा है दरवाजे खोलने के लिए, उनके पास की है, ठीक है। अब इंसुलिन वो की खोल के नहीं देंगे तो ये जो ग्लूकोज है हमारे सेल्स के अंदर नहीं पहुंचेंगे। तो जब आपको टाइप वन डायबिटीज होगा तो आपके शरीर के अंदर इंसुलिन नहीं होगा, तो हाँ आपका ब्लड स्ट्रीम के अंदर जो ग्लूकोज है वो सेल्स के अंदर घुस नहीं पाएंगे। इस वजह से क्या होगा, more and more glucose then builds up in your blood stream leading to high blood sugar levels. तो जो ग्लूकोज सेल्स के अंदर जाना चाहिए, हमें एनर्जी प्रोवाइड करना चाहिए, वो इंसुलिन नहीं होने की वजह से ब्लड स्ट्रीम के अंदर ही रह जाएगा, जिस वजह से आपका आपके ब्लड के अंदर जो शुगर लेवल्स है वो हाई हो जाएगा। समझ गए? तो ये है एक्चुअली टाइप वन डायबिटीज। अब आप ये भी पूछोगे ऐसा क्यों होता है, पैंक्रियास क्यों नहीं प्रोड्यूस कर रहे इंसुलिन, प्रोड्यूस करना चाहिए ना। देखिए जिनको टाइप वन डायबिटीज है ना, उनके शरीर में क्या होता है, शरीर ही पैंक्रियास के अंदर जो सेल्स है ना उसे अटैक करते हैं, जिस वजह से वो सेल्स जो है इंसुलिन प्रोड्यूस नहीं कर पाएगा। इतना क्लियर है? Now International Diabetes Federation Atlas 2021 के हिसाब से India has the world's highest number of children and adolescents living with type 1 diabetes mellitus at over 2.4 lakh in the Southeast Asia region. Very important statement. International Diabetes Federation Atlas 2021 के हिसाब से इंडिया में सबसे ज्यादा चिल्ड्रन है, एडोलेसेंट्स है जिनको टाइप वन डायबिटीज मेलिटस है एट ओवर 2.4 लाख। ठीक है। Now news क्या आया है दोस्तों, एनसीपीसीआर ने सारे स्टेट्स को लिखा है उन बच्चों का proper care and required facilities होना चाहिए जिनको टाइप वन डायबिटीज है। ठीक है, तो एनसीपीसीआर की तरफ से कुछ गाइडलाइंस है दोस्तों सारे chairman secretary of education boards of all states and union territories के लिए, जैसे कि a child with T one, T one D who requires a mid afternoon snack should be permitted by the class teacher to consume it. अगर वो बच्चे को मिड आफ्टरनून स्नैक खाना है तो उसके लिए परमिशन देना चाहिए। जो एग्जाम्स लिखते हैं उन्हें मेडिसिन कैरी करने के लिए अलाउ करना चाहिए, स्नैक्स एंड वाटर कैरी करने के लिए अलाउ करना चाहिए, glucometer and glucose testing strips carry करने के लिए अलाउ करना चाहिए, ताकि वो अपना शुगर लेवल हमेशा मॉनिटर करे। ठीक है, In fact, NCPCR appeals to states that in case a smartphone is required to monitor sugar levels, it should be allowed and can be held by the invigilator in the hall. मतलब देखिए NCPCR ने यह तक बोला है एग्जामिनेशन हॉल में अगर बच्चों बच्चों को स्मार्टफोन की जरूरत है, उनके आजकल बहुत सारे टेक्नोलॉजी है ना शुगर लेवल्स मॉनिटर करने के लिए बहुत सारे ऐप्स वगैरह है, तो वो अगर कैरी करना है वो भी अलाउ करो, बस इन्विजिलेटर के पास डिपॉजिट करना चाहिए। Final news, India to host meeting of security advisers from Shanghai Cooperation Organisation countries. GS paper two international relations में ये न्यूज आपको काम आएगा। देखिए ये जो साल है 2023, ये इंटरनेशनल रिलेशंस के पर्सपेक्टिव में इंडिया के लिए एक इंपॉर्टेंट साल है, क्योंकि एक तो जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी इंडिया के पास है, तो जी ट्वेंटी फाइनल मीटिंग से पहले फॉरेन मिनिस्टर्स का मीटिंग जो है, फाइनेंस मिनिस्टर्स का मीटिंग जो है, कल्चरल मिनिस्टर्स का जो मीटिंग है, ये सब हो ही रहा है इंडिया के अलग अलग सिटीज में, है कि नहीं। तो इसके अलावा शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का जो समिट है ये भी इंडिया में होने वाला है। तो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का जो फाइनल समिट है उसमें तो मेंबर कंट्रीज के जो हेड्स है वो अटेंड करेंगे, पर उससे पहले अलग अलग मीटिंग्स होते हैं, जैसे कि हर मेंबर कंट्री के डिफेंस मिनिस्टर्स का, फॉरेन मिनिस्टर्स का, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स का, इस तरह के मीटिंग भी होते हैं। तो इसमें नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स का जो मीटिंग है वो शॉर्टली होने वाला है और उसे चेयर करेंगे हमारा national security adviser Ajit Kumar Doval साहब। ये न्यूज आया है दोस्तों, ठीक है। तो ये जो मीटिंग में ऑब्वियसली बात है रशिया से भी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर आएंगे। बेसिकली उनका जो secretary of the security council है निकोलाई पट्रुशेव, वो आने वाला है। अब रशिया यूक्रेन क्राइसिस के कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखोगे ये मीटिंग काफी सिग्निफिकेंट है दोस्तों, क्योंकि सारे लाइक माइंडेड कंट्रीज हैं। For example United Nation Security Council में जब रशिया के अगेंस्ट सैंक्शंस इंपोज कर रहा था तो आपको पता है दोस्तों इंडिया ने तो वोट से अब्सटेन किया था, बेसिकली न्यूट्रल पोजीशन लिया था। बाकी जितने एससीओ मेंबर कंट्रीज है ना वो भी ऐसे ही पोजीशन लिए थे। चाइना की बात करें, पाकिस्तान की बात करें, बाकी जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज की बात करें अदर देन तुर्कमेनिस्तान, तो ये सब जो है न्यूट्रल पोजीशन लिया था, बेसिकली वोट से अब्सटेन किया। इसके अलावा इंडियन कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो ये रशिया यूक्रेन क्राइसिस की वजह से इंडिया और रशिया के बीच में जो रिलेशन है उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ है। इनफैक्ट इंडिया ने तो रशिया का मदद भी किया है, बेसिकली हमने उनसे क्रूड ऑयल खरीदा, ये अलग बात है कि हमें कम प्राइस में मिला, फिर भी मेजोरिटी ऑफ कंट्रीज उनसे क्रूड ऑयल खरीद ही रहे थे सैंक्शन से डर के, पर इंडिया ने रशिया से क्रूड ऑयल खरीदा। अभी भी India largest importer of arms है रशिया का, है कि नहीं। इनफैक्ट रशिया ने यह भी बोला है जितनी भी डिलीवरी प्रॉमिस्ड है वो सब टाइमली हो जाएगा, ये रशिया यूक्रेन वार की वजह से कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो बेसिकली इंडिया और रशिया के बीच में जो बाइलैटरल रिलेशन है उसे और स्ट्रेंथन करने में इस तरह के मीटिंग्स काम आएगा। इसके अलावा इस मीटिंग में काफी इंटरनेशनल इश्यूज के ऊपर बातें होगी, जैसे कि अफगानिस्तान में जो डेवलपमेंट्स हो रहा है उसके बारे में बातें होगी, and Russia's plans for Eurasian economic bloc के बारे में बातें होगी। क्या है ये यूरेशियन इकोनॉमिक ब्लॉक या यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन?
ये बेसिकली एक इकोनॉमिक यूनियन है of some post Soviet states located in Eurasia. तो बेसिकली यूरेशियन रीजन में जो पोस्ट सोवियत स्टेट्स है, अर्स्टवेल सोवियत यूनियन का पार्ट जो कंट्रीज थे ना, उनका एक इकोनॉमिक यूनियन है दोस्तों। इकोनॉमिक यूनियन का मतलब क्या होता है? बेसिकली एक सिंगल मार्केट क्रिएट करने का प्लान है। इन कंट्रीज के बीच में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स वगैरह होगा, ओपन ट्रेड होगा, कोई तारीफ वगैरह इंपोज नहीं करेगा, है कि नहीं? जैसे कि यूरोपियन यूनियन आप बोल सकते हैं, वैसे एक सिंगल मार्केट एस्टैब्लिश करने का प्लान है। इसमें अभी के हिसाब से मेंबर स्टेट से Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia etcetera, ठीक है। और ये फोर्स में आया था फर्स्ट जनवरी 2015 को। यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन का इंटीग्रेटेड सिंगल मार्केट है 183 मिलियन पीपल का एंड ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है ओवर 2.4 ट्रिलियन डॉलर। तो भले इस यूनियन में इंडिया नहीं है, फिर भी इसके बारे में भी बात होगी, यह बताया जा रहा है दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा क्या बताया जा रहा है? Iran is expected to become a full member of SCO this year. यह मैंने आपको पहले बताया दोस्तों, ईरान को एससीओ में इंक्लूड करने का जो फॉर्मेलिटीज है वो सब लगभग खत्म हो चुका है। तो इस साल जब इंडिया एससीओ को चेयर करेंगे, ईरान एससीओ का फुल मेंबर बनेंगे, ठीक है। And apart from the presence of Russian team, presence of Pakistan in the SCO is a subject of interest. Obviously बात है दोस्तों, जब इंडिया और पाकिस्तान एक साथ मीटिंग अटेंड करेंगे, ये हमेशा एक सब्जेक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। And India has already extended invitation to Pakistan foreign minister Bilawal Bhutto Zardari and defence minister Khawaja Asif to participate in the meetings of foreign ministers and defence ministers of SCO. देखिए मैंने आपको पहले बताया ना, एससीओ का फाइनल मीटिंग होने से पहले, फाइनल मीटिंग मतलब उसमें heads of the member countries आएंगे, उससे पहले डिफेंस मिनिस्टर्स का मीटिंग है, फॉरेन मिनिस्टर्स का मीटिंग है। तो इंडिया ने ऑलरेडी इनविटेशन भेजा है Pakistan foreign minister and Pakistan defence minister को। अब इसमें वो अटेंड करेंगे नहीं अटेंड करेंगे इसका कोई कंफर्मेशन नहीं आया है। पर अब जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर का मीटिंग होने वाला दोस्तों, इसमें पाकिस्तान और चाइना के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स है वो वर्चुअली अटेंड करेंगे, इस तरह का कंफर्मेशन मिला है। और एक न्यूज है, Humza Yousaf confirmed as new Scottish leader, GS paper two international news. देखिए स्कॉटलैंड में रिसेंटली जनरल इलेक्शंस कंडक्ट हुए थे, स्कॉटिश नेशनल पार्टी की जीत हुई थी। तो स्कॉटिश नेशनल पार्टी का लीडर हमजा यूसुफ स्कॉटलैंड का फर्स्ट मिनिस्टर बनने वाला है। फर्स्ट मिनिस्टर माने हमारा जो प्राइम मिनिस्टर का काउंटर पार्ट आप बोल सकते हैं। तो हमजा यूसुफ रिप्लेस करेंगे निकोला स्टर्जन को, ठीक है। एंड हमजा यूसुफ स्कॉटलैंड का youngest and first Muslim leader होगा। ऊपर से वेस्टर्न यूरोप में एक गवर्नमेंट का पहला मुस्लिम लीडर होगा हमजा यूसुफ। सबसे पहले स्कॉटलैंड का मैप देखिए दोस्तों, आप सबको मालूम है स्कॉटलैंड यूनाइटेड किंगडम का पार्ट है। यूनाइटेड किंगडम में चार कंट्रीज आते हैं, one is England, second is Scotland, third is Wales and fourth is Northern Ireland.
वैसे पिछले कुछ सालों से स्कॉटलैंड में स्कॉटिश इंडिपेंडेंस के लिए काफ़ी डिमांड रहा है। बेसिकली यूके से अलग होकर एज एन इंडिपेंडेंट कंट्री रहने का डिमांड स्कॉटलैंड में रहा है और इसके लिए काफ़ी पॉलिटिकल पार्टीज ने भी फाइट किया है। तो अब ऐसा लग रहा है हमसा यूसुफ भी ये मूवमेंट को रिजुविनेट करेंगे करके, बेसिकली इंडिपेंडेंस ऑफ स्कॉटलैंड के लिए वो भी फाइट करेंगे करके। वैसे 2014 में स्कॉटलैंड में एक रेफरेंडम कंडक्ट किया था। रेफरेंडम मतलब क्या होता है? बेसिकली डायरेक्टली लोगों से पूछा जाएगा, हाँ या ना में जवाब देना है। मतलब लोगों से पूछा गया था कि आपको यूके के साथ रहना है या फिर एज एन इंडिपेंडेंट कंट्री रहना है। उस टाइम पर 55% लोगों ने बोला उन्हें यूके के साथ रहना है, पर 45% ने बोला था कि हमें एज एन इंडिपेंडेंट कंट्री रहना है करके। और लास्ट ईयर जब निकोला स्टर्जन फर्स्ट मिनिस्टर थे स्कॉटलैंड का, तो उन्होंने फिर से एक रेफरेंडम कंडक्ट, कंडक्ट कराने के बारे में सोचा था, प्लान भी किया था, क्योंकि उनको लगा कि अब इतने साल हो चुका है, लोगों का एटीट्यूड बदला होगा। पर यूके का सुप्रीम कोर्ट ने यह रूल किया था that Sturgeon's government could not hold a new referendum on Scottish independence without London's approval. तो लंदन के अप्रूवल के बिना स्टर्जन का गवर्नमेंट रेफरेंडम कंडक्ट नहीं करा सकता, इस तरह यूके का सुप्रीम कोर्ट ने बोला था। अब जब हमसा यूसुफ फर्स्ट मिनिस्टर बनेंगे, अब टाइम ही बताएगा क्या क्या चेंजेस होने वाला है, ये फिर से रेफरेंडम कंडक्ट कराने के बारे में सोचेंगे या नहीं सोचेंगे, ये सब देखने वाली बात होगी। तो दोस्तों दैट्स इट. आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की PDF एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice.